कुछी दिनों में आने वाले हैं board exams इसका मतलब pressure not only for children बट उनके parents के लिए हम इस छोटे से वीडियो में आपको बताएंगे कुछ tips to be a better parent and be stress-free during your children's exam first step is don't stress them out अगर आप उन्हें stress देंगे तो उनका stress भी बढ़ेगा दूसरी चीज है उनके exams के बारे में syllabus के बारे में उन्हें guide करें कि उन्हें कैसे पढ़ना चाहिए लेकिन कभी भी उन्हें nag ना करें बार बार पुछते रहने से बार बार repeat करने से उनके उपर stress बढ़ सकता ह अगली चीज है जो कि मैंने बहुत बार note भी करी है कि जित्ते गंडे exam चल रही होती है parents जित्ते गंडे exam ओलके बाहर खड़े रहते हैं प्लीज ऐसा बिल्कुल भी ना करें because इससे भी बच्चों को stress level increase हो सकता है आप उन्हें थोड़ा सा care दिखाएं confidence दिखाएं उससे उनका भी confidence increase होगा और आज का final tip है कि please उनसे marks 100% जिसके बारे में बात ना करें ऐसा ना हो आप कहते रहें कि बेटा हमारी 80% expectations है या 90% तो लाना ही पड़ेगा instead आप उन्हें ऐसा कह सकते हो कि give your best और उससे जो result आगा वो आपको भी acceptable होगा ऐसे वो stress free रहेंगे तो यह थे आज की tips all the best आपको भी आपके बच्चों को भी for the exams be happy, be stress free और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe